हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो आपको बताऊं, एक बहुत ही बड़ा ऑफिशियल अपडेट आया है यहाँ पे Finance अकाउंट असिस्टेंट की सिलेक्शन लिस्ट को लेके। पिछले कुछ दिनों से आप लोग देख रहे हैं बहुत जगह पे, जम्मू में भी कश्मीर में भी बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि उन्हें Finance अकाउंट असिस्टेंट की सिलेक्शन लिस्ट चाहिए। तो अभी मैं आपको बता दूं, अभी तक ऑफिशियली कोई भी अपडेट नहीं आया था, ना ही JKSSB की तरफ से, ना ही जो कमेटी बिठाई गई थी उनके तरफ से सिलेक्शन लिस्ट को लेके। लेकिन जब से JKPSI का एग्जाम स्क्रैप हुआ है उसके बाद से बच्चे सड़कों पे उतरे थे और बच्चों का ये कहना है कि हमारी लिस्ट भी स्क्रैप हो जाएगी, ये उन्हें उन्हें सुनने में आया है। तो अब यहाँ पे आपको बता दूं, आज पहली बार ऑफिशियल एक ट्वीट यहाँ पे आप लोगों को बता दूं आया है यहाँ पे, तो आप लोग देख सकते हैं information of P R J and K की तरफ से ये ऑफिशियल इनका ट्विटर हैंडल है जहाँ पे लिखा गया है। यहाँ पे मेंशन क्या किया गया है तो आप लोग एक बार ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पे लिखा गया है selection list of finance account assistant is also being inquired. तो पहली चीज़ तो आपको ये बता दूं कि यहाँ पे आप इस वर्ड से समझ चुके होंगे, ये चीज़ें पहले भी कहा गया था, क्योंकि जिन बच्चों ने आवाज़ उठाई थी कि यहाँ पे स्कैम हुआ है JKPSI में, जिन लोगों ने ये चीज़ें दी थी उन लोगों ने ही साथ ही साथ Finance अकाउंट असिस्टेंट की भी रिपोर्ट अपनी यहाँ पे अपने एंड से सबमिट किए थे कि हमें इस एग्जाम में भी धांधली देखने को मिली है। JKPSI का तीन मेंबर कमेटी ने जब पूरा चेक करा, उन्हें वहां पे देखने को मिला तो स्क्रैप कर दिया गया। लेकिन पहला सवाल यहाँ पे एक बनता है कि आज से अप्रॉक्सीमेट सात आठ दिन हो चुके हैं जब से ये ट्वीट आया था ऑफिशियल एलजी साहब के तरफ से कि JKPSI की रिक्रूटमेंट को क्वैश कर दिया गया है और इसे सीबीआई को हैंड ओवर कर दिया गया है। अभी तक सीबीआई इंक्वायरी के बारे में क्या स्टेटस है, किस तरीके की चीज़ें शुरू हुई हैं अभी तक, क्योंकि कोई अरेस्ट किसी तरीके की कोई चीज़ सामने नहीं आई, तो अभी वेट करना पड़ेगा आप लोगों को चीज़ों का। पहली चीज़ यहाँ पे आपको बता दूं, ये सीबीआई इंक्वायरी यहाँ पे नहीं है, ये क्या है आप लोग देख सकते हैं, इसे इंक्वायर किया जा रहा है committee headed by ACS home. यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अभी सीबीआई को रेफर वगैरह कुछ नहीं किया गया, अभी यहाँ पे बस इस पे भी जो चीज़ें यहाँ पे बच्चों के द्वारा की गई थी उसको इंक्वायर किया जा रहा है और action will be taken based on report of inquiry, यानी कि इंक्वायरी की जो रिपोर्ट आएगी। तो जो बच्चे ये कहने कि हमारी लिस्ट स्क्रैप हो जाएगी, अभी तक ऐसा यहाँ पे आप लोगों को बता दूं, जो आप लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं उन लोगों को भी, कि अगर कोई भी इरेगुलरिटी यहाँ पे नहीं है, जैसे कि आप लोग कह रहे हैं कि कोई स्कैम नहीं हुआ, यहाँ पे बच्चे जो हैं बेबुनियाद बातें कर रहे हैं, एकेडमिक स्कोर को कंपेयर करे जा रहे हैं कॉम्पिटेटिव के साथ, तो यहाँ पे लिखा गया है कि अगर कोई रेगुलरिटी फाउंड नहीं होती है तो प्रोसेस को आगे जो है फर्दर इस पे काम किया जाएगा, यानी कि जो आपकी सिलेक्शन लिस्ट है वो सामने आ जाएगी। अगर कोई भी इरेगुलरिटी फाउंड होती है तो उस पर स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा। तो पहली चीज़ आपको क्लियर यहाँ पे कर दूं, जो बच्चे प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं, यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि कोई लिस्ट स्क्रैप नहीं हुई है, अभी तक कोई लिस्ट ऐसी नहीं है कि जो स्क्रैप कर दी गई है। यहाँ पे बस ये कहा गया है कि इसको भी फॉरवर्ड किया गया है इंक्वायरी के लिए, कि जो बच्चों ने एलिगेशंस लगाई थी, जो आप लोग भी कह रहे हैं कि बेबुनियाद बातें हैं, जो बच्चे अभी एस्पिरेंट्स हमारे साथ जो सिलेक्शन लिस्ट में है इस समय, वो कह रहे हैं कि बच्चे अकेडमिक को कंपेयर कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या होगा, अब यही चीज़ कमेटी पूरा ध्यान से देखेगी एक एक चीज़ को कि कौन सी चीज़ यहाँ पे सही है कौन सी गलत है। तो उसके बाद जो भी चीज़ें उनकी रिपोर्ट फाइनल सबमिट होगी उसके बाद एक स्ट्रिक्ट एक्शन यहाँ पे लिया जाएगा, या अगर कोई रेगुलरिटी फाउंड नहीं होती है तो सिलेक्शन लिस्ट आप लोगों की आउट हो जाएगी, अगर कोई भी रेगुलरिटी यहाँ पे फाउंड होती है तो उस पर स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा। तो ये पहला ऑफिशियल यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ट्वीट आया है, आप ट्विटर पे भी चेक कर सकते हैं। तो जो बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि लिस्ट स्क्रैप हो चुकी है, ऐसा नहीं है, इंक्वायरी बिठा बैठी है और ये ऑब्वियस भी है। देखो आप लोगों को बता दूं, सात मार्च को आपका एक पेपर कंडक्ट होता है और दूसरा पेपर सत्ताईस मार्च में कंडक्ट होता है। सत्ताईस मार्च के पेपर में इस तरीके की सुनने को आ रही हैं चीज़ें कि पाँच हज़ार रुपये में आ, पेपर जो है वो बिका है, पाँच हज़ार रुपये तक आंसर की क्या कहा जा रहा है, पाँच से दस हज़ार रुपये में आंसर की बिकी है। तो ऐसा नहीं है कि बीस दिन के अंदर अंदर एक मेरिट ट्रैक कंपनी है, सेम कंपनी है, सेम एजेंसी है, वो पेपर कंडक्ट करवा रही है, तो ऐसे इस पेपर में कोई रेगुलरिटी ना हो। मे बी अब वो देखना होगा कि किस स्केल में है, किस स्केल के दायरे में, मतलब कितने लोग इन्वॉल्व हैं। अगर ज़्यादा लोग इन्वॉल्व हुए जो कि फिल्टर करना मुश्किल हुए, तो अभी के लिए ऐसी सब चीज़ें हम लोग सोच रहे हैं, ऐसा ऑफिशियली नहीं आया, तो जब ऑफिशियल आएगा तब इस पर बात करेंगे। अभी के लिए ऑफिशियल बस यही है कि इंक्वायरी एफए पे भी अब आप लोग मान के चलिए कि बैठ चुकी है, इंक्वायर हो रहा है और इसकी रिपोर्ट जब आएगी तब आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो अभी के लिए सिर्फ यही एक अपडेट था, तो आज के लिए सिर्फ इतना ही रखते हैं। जो बच्चे इस समय प्रोटेस्ट कर रहे हैं हम लोग उनकी भी प्रॉब्लम समझ पा रहे हैं। हम लोगों ने पहले भी अपने एंड से एक चीज़ क्लियर करी थी कि जो बच्चे कह रहे थे कि आप अपना स्टैंड बताएं कि TRIPLE S कहाँ पर स्टैंड होता है, तो मैंने आपको कहा था कि जिन बच्चों ने स्कैम के लिए आवाज़ उठाई थी वो हमारे स्टूडेंट्स थे, वो हमसे हमारे साथ हम लोग मेहनत करते थे। जो बच्चे आज लिस्ट के लिए बाहर प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो भी हमारे ही स्टूडेंट है, वो भी हमारे साथ तैयारी करते थे। आज कोई एक बच्चा जो एफए के लिस्ट में सौ प्लस लेके आया है, वो बच्चा खुद को मेहनती या मेरिटोरियस कह रहा है, तो हम लोग ये नहीं कह सकते कि जिस बच्चे के 94.5 थे वो मेरिटोरियस या वो मेहनती नहीं था। कोई भी अगर एक बच्चा भी अगर इस लिस्ट में किसी भी स्कैम से या किसी भी चीज़ से आया है तो हम स्कैम को कभी सपोर्ट नहीं करेंगे हमारे एंड से। आज मैं ये ओपनली आप लोगों के साथ बात कर रहा हूँ। तो इंक्वायरी कमेटी की जो रिपोर्ट होगी वो हम लोग देखेंगे, समझेंगे क्या आया है, क्या उन्होंने चीज़ों को फाइंड किया है, उसके बाद यह फर्दर डिस्कशन होगी। हमारा स्टैंड बस यहाँ से क्लियर है कि हम लोग स्कैम को सपोर्ट नहीं करेंगे। लेकिन अगर मान लीजिए कल को तीस चालीस लोग भी अगर निकलते हैं एफ ए में कि उन्होंने स्कैम किया, तो यहाँ से हमारी रिक्वेस्ट यही होगी एल जी साहब से भी या बाकी सबसे भी कि लिस्ट को स्क्रैप ना किया जाए जैसे JKPSI की हुई थी। अगर जो एक स्केल है वो कम लोगों का है, कम लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, तो रिक्वेस्ट यहाँ पे हमारे एंड से हमेशा यही रहेगी कि आप लोग उन्हें फ़िल्टर करके उन बच्चों को जो मेहनत से लिस्ट में उनके साथ गलत ना करें। तो इस समय बहुत ही एक अजीब सिचुएशन में पूरा जे एंड के फंस चुका है। तो वेट करते हैं, वेट जो मैं हमेशा कहते आ रहा हूँ, बहुत सारे बच्चे इसको गलत भी लेके चलते हैं। Trust the process, trust the process का मतलब ये नहीं है कि जो इंक्वायरी बैठी है उस पर पूरा भरोसा रखो, वो तो रखना ही है, उसके अलावा हमारे पास कोई एक चारा नहीं है। लेकिन ट्रस्ट द प्रोसेस का मतलब ये होता है कि जो कुछ भी हो रहा है वो अच्छे के लिए हो रहा है और जो कुछ भी होगा वो अच्छे के लिए होगा। और ये वक्त ही है, ये भी गुजरेगा, अच्छा वक्त भी गुजरता है, बुरा भी गुजरता है, तो पेशेंस रखिएगा थोड़ी सी अपने अंदर। और बाकी आप लोगों के लिए हम लोग अपने एंड से सिर्फ यही कर सकते हैं कि बार बार इस तरीके के अपडेट्स ला के कि सीबीआई में ये धांधली सामने आई है, न्यूज़पेपर में ये आया है, ऐसे अपडेट्स हम लोग इस चैनल पे नहीं लेके आएंगे। हम लोग हमारे एंड से कोशिश करेंगे कि किसी तरीके से आपको फोकस अभी भी करने के लिए हम करें। जो वी एल डब्ल्यू की वैकेंसीज हैं या बाकी वैकेंसीज हैं उस पर हम लोग लेक्चर्स लेके आएंगे। आप लोगों को पढ़ना है तो आप लोग पढ़ सकते हैं। जो लोग अभी बिजी हैं इन सब चीज़ों में एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए देख रहे हैं तो आप लोग वो भी कर सकते हैं। हमारे एंड से जो क्लासेस चल रही हैं वो रुकेंगी नहीं, आप बाद में देख लेना बेशक। जिन बच्चों ने तैयारी करनी है वो कर सकते हैं। और बहुत बुरा लगता है क्योंकि बहुत सारे जेन्युइन बच्चों को हम लोग देखते हैं सड़कों पे आज जो कि मेहनत करके आए हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि सभी जेन्युइन हैं और सभी मेहनत करके यहाँ पे आए हैं। वो स्कैम के बाद जब क्लियर होगा तो होगा, क्योंकि बहुत सारे जो फैक्ट्स हैं, फिगर्स हैं, वो बहुत अलग अलग तरीके की हैं। ऑफिशियल जब अपडेट आएगा हम उस पर बात करेंगे तब। तो आज अभी के लिए ऑफिशियल बस यही है कि आप लोगों की कोई लिस्ट अभी तक स्क्रैप नहीं की गई है जो बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप लोगों को आ, कुछ नहीं है। एफ ए पे इंक्वायरी बैठी है, वहाँ पे पूरा वो भी चेक कर रहे हैं जो बच्चों ने इल्ज़ाम लगाए हैं या जो चीज़ें उनके सामने आए हैं, अगर कोई चीज़ इंटरलिंक्ड भी करेगी तो जल्दी ही उसके ऊपर एक और चीज़ आपको मिल जाएगी। तो bye bye, take care, all the best. मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाज़त। Have a nice day, see you soon.